पुरानी बातों को भूल जाएंगे जो 2017 में साथ छूट गया था।
देखिए ना, बहुत सारी बातों को भूलना पड़ता है।
नीतीश कुमार का मोह भंग अगर हो गया है, कि जैसा कि खबरें चल रही हैं, अगर हो गया है तो क्या लगता है कि आगे हाँ फिर मेल मिलाप पहले वाला ही हो सकता है?
देखिए ना, हमारे सामने क्या रिश्ता है। अगर मान लीजिए कि नीतीश कुमार वहाँ से अलग हटते हैं तो और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़े होते हैं, तो हम माने हमारे सामने दूसरा रास्ता क्या है कि हम समर्थन करें नीतीश कुमार का? इसके अलावा विकल्प हमारा क्या है? हम भारतीय जनता पार्टी से लड़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की आर्थिक नीतियों से हम लड़ रहे हैं। ये राजनीति देश के लिए खराब है, घातक है। इसके खिलाफ अगर नीतीश कुमार बगावत करके आते हैं तो हम उनको गले लगाएंगे।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार की राजनीति में क्या भूचाल आने वाला है। आरसीपी सिंह केंद्रीय इस्पात मंत्री रहे हैं, JDU से उनका मोह भंग हो गया, उन्होंने इस्तीफा दे दिया और नीतीश कुमार की पार्टी JDU भी अब कह रही है कि जो षड्यंत्र रचा गया है उसका उद्भेदन जरूर होगा। हमारे साथ RJD के वरिष्ठ नेता राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Shivanand Tiwary मौजूद हैं। नीतीश कुमार का लगता है कि अब मन जो है वो डोल रहा है, नहीं?
देखिए, एक शब्द जो है आपने सही इस्तेमाल नहीं किया। आरसीपी सिंह का मोह भंग नहीं हुआ। आरसीपी सिंह को राज्यसभा में नॉमिनेट फिर से नहीं किया गया और इसकी वजह से उनको केंद्रीय मंत्रिमंडल से हटना पड़ा। तो ऐसा नहीं हुआ कि उनका मोह भंग हुआ इसलिए वो स्वतः पार्टी से अलग हो गए। एक ढंग से कहिए तो जनता दल यूनाइटेड ने उनको अपनी पार्टी से अलग कर दिया। अब आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। जिस तरह का आरोप उन पर लगाया गया है, ज़मीन वगैरह ये वो बेटी का और इसका, उन्होंने जवाब दिया। अब ये कहाँ तक जाएगा हम नहीं कह सकते हैं। लेकिन कल जिस ढंग से मैंने उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह, ललन सिंह का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस तरह से बातें सामने आई, उससे ये लगता है कि माने सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है।
किसके साथ?
ना, वहाँ जो गठबंधन है, एनडीए का जो गठबंधन है भारतीय जनता पार्टी और इसमें, अब इसमें तो सीधे आरोप लगाया जा रहा है कि साहब साजिश की गई नीतीश कुमार के खिलाफ, चिराग पासवान का इस्तेमाल किया गया। ये भी कहा गया कि दूसरा एक चिराग तैयार किया जा रहा था। तो इस हद तक बात जो है चली गई है। इसलिए सबको ऐसा लग रहा है कि ज़रूर कुछ न कुछ माने बड़ा खेल जो है बिहार की राजनीति में होने वाला है। अब इसी पृष्ठभूमि में आप देखिए, जनता दल यूनाइटेड ने अपने पार्टी के विधायकों और सांसदों को की बैठक बुलाई है। RJD ने भी अपने विधायकों की, विधान परिषद के सदस्यों की बैठक बुलाई है। जीतन राम मांझी की पार्टी ने भी बैठक बुलाई है। तो ये अचानक मान लीजिए कि
नहीं, अगर हम मतलब जोड़ते हैं इन तीनों ही विधायकों की संख्या को, RJD के, JDU के और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के, तो आंकड़ा बहुमत से पार है।
तो खाली माने RJD और JDU का ही बहुमत है, वो एक अलग बात है। हम कह रहे कि अचानक जो ये हो रहा है, क्योंकि आम तौर पर विधायक दल की बैठक जो है विधानसभा का सत्र जब शुरू होता है उसी समय बुलाया जाता है। अब ये जो है बेमौसम की बरसात वाली बात हो रही है कि अभी कोई उस तरह का है नहीं, इसलिए राजनीतिक गलियारे में इस बात की चर्चा है, हम जो है पर्सनली नहीं जानते।
नहीं, लेकिन अगर नीतीश कुमार का मोह भंग अगर हो गया है, कि जैसा कि खबरें चल रही हैं, अगर हो गया है तो क्या लगता है कि आगे हाँ फिर मेल मिलाप पहले वाला ही हो सकता है?
देखिए ना, हमारे सामने क्या रिश्ता है। अगर मान लीजिए कि नीतीश कुमार वहाँ से अलग हटते हैं तो और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़े होते हैं, तो हम माने हमारे सामने दूसरा रास्ता क्या है कि हम समर्थन करें नीतीश कुमार का? इसके अलावा विकल्प हमारा क्या है? हम भारतीय जनता पार्टी से लड़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की आर्थिक नीतियों से हम लड़ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने 2014 में सरकार बनाने के पहले देश की लोगों से जो वादा किया था बेरोजगारी के सवाल पर, किसानों के माने आमदनी को दुगना करने के सवाल पर, माने देश की सोवरेंटी के सवाल पर, छप्पन इंच का सीना, आज क्या हालत है भाई? महंगाई उसी तरह से बढ़ रही है, बेरोजगारी का वही हालत है। फौज में जो बहाली होती थी नियमित, उसको भी इन लोगों ने बंद कर दिया। ये सब कुछ जो है इस तरह से हो रहा है। जो गरीब और अमीर के बीच में गैर बराबरी इतनी बढ़ी है, जो कॉरपोरेट सेक्टर है उसकी दलाली करते हुए नजर आ रही है सरकार। जितना भी पब्लिक सेक्टर का यूनिट है सबको धड़ाधड़ जो है बेच रही है आईएमएफ वर्ल्ड बैंक के इशारे से। चीन जो है घर के अंदर घुसा हुआ है। ताइवान ऐसा छोटा सा देश, दो करोड़ तीस लाख की आबादी वाला, महिला उसकी यह कितनी मजबूती के साथ बोल रही है इस तरह से, और यहाँ जो है बोली नहीं निकला है प्रधानमंत्री का। प्रधानमंत्री जिस दिन झूला झूला रहे थे चीन के राष्ट्रपति को, उस दिन चीन जो है हमारे यहाँ घुसा हुआ था। और हर तरफ से ये खबर आ रही है कि चीन जो है नेफा के भी इलाके में और लद्दाख के भी इलाके में परमानेंट स्ट्रक्चर बना रहा है। एक नई किताब आई है प्रवीण सोहानी की, काफ़ी जानकार आदमी है, आर्मी के माने भूतपूर्व पदाधिकारी रहे हैं, उनकी किताब आई है। और दोनों के चीन और हिंदुस्तान के माने के बीच में तुलना उन्होंने किया है। कह रहे हैं कि तेरह दिन से ज़्यादा नहीं टल सकता है मैंने हिंदुस्तान। और इस तरह से ये माने ये सारे जो मूल सवाल हैं, मौलिक सवाल हैं, देश के हित के सवाल हैं, इन पर देश में चर्चा नहीं हो, इसके लिए हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान जो है ये किया जा रहा है और कराया जा रहा है। इसी में हर हर घर झंडा और हर घर पताका। अरे देशभक्ति जो है आदमी के अंदर स्वाभाविक चीज़ है, हर आदमी देशभक्त होता है, उसको प्रदर्शन करने में लगता है कि कहीं ना कहीं आपकी कमजोरी है। आप कहाँ थे भाई? आपने कभी आपका आरएसएस के मुख्यालय पर आपने आज़ादी के बाद जो है कभी तिरंगा फैलाया नहीं। ये 2001 में कुछ लड़के घुस करके उन्होंने फहरा दिया, मुकदमा हुआ, जेल हुआ, तब से आपने फहराना शुरू किया। <coughs> <coughs> जिस समय इसको राष्ट्रीय ध्वज का मान्यता मिला था, आपने आपके पांच जन में लिखा गया कि तीन रंग जो है अशुभ होता है, ये नहीं बनना चाहिए, हमारा भगवा होना चाहिए। आज भी इनका क्या नाम है, भारतीय जनता पार्टी का कर्नाटक का एक नेता कह रहा था कि एक दिन जरूर आएगा जब भगवा झंडा जो है लाल किले पर फहराएगा। तो इस तरह से आप आंख में धूल झोंक रहे हैं लोगों को, हिंदू मुस्लिम लड़ा करके जो असली सवाल है उसको आप खतना।
लगता कि
तो हमारे लिए हम इन सवालों को मान रहे हैं कि देश विरोधी है, हम ये मान रहे हैं कि देश की अखंडता को माने कमज़ोर करने वाला जो है राजनीति भारतीय जनता पार्टी कर रही है। हम ये मान रहे हैं कि देश की आर्थिक नीति जो है वो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के इशारे पर चल रही है, देश के, के आर्थिक स्वायत्तता को मिटाने की चल रही है, इस पर पर्दा डाला जा रहा है। तो हम उसके साथ कैसे खड़ा होंगे? उसके विरोध में जो खड़ा होगा उसको तो हमको निश्चित रूप से हमारा दायित्व बनता है, हमारा धर्म बनता है, हमारा कर्तव्य बनता है। हमारी रा, राजनीति की जो हमारी धारा है वो कहती है हमको कि नहीं साहब हम उसका समर्थन करेंगे।
नहीं तो क्या पुरानी बातों को, Shivanand Tiwary तो काफ़ी काफ़ी वरिष्ठ नेता हैं, पुरानी बातों को भूल जाएंगे जो 2017 में साथ छूट गया था?
देखिए ना, बहुत सारी बातों को भूलना पड़ता है, बहुत सारी बातों को भूलना पड़ता है। बहुत सारी चीज़ें इतिहास में ऐसी हुई हैं, हम लोग कांग्रेस के खिलाफ खड़े होते थे, इमरजेंसी में हम लोग जेल गए, आज जो है कांग्रेस के साथ खड़े हैं। क्यों खड़े हैं? इसलिए कि जिस समय कांग्रेस से हम लड़ रहे थे उस समय कांग्रेस जो है देश की सबसे बड़ी पार्टी थी, केंद्र से लेकर के राज्यों तक जो है उसकी सरकार बनी हुई थी, एकदम विष वृक्ष के जैसा हो गया था, कोई राजनीति पनप नहीं रही थी। इसलिए माने लोकतंत्र की रक्षा के लिए जरूरी था कि हम कांग्रेस के खिलाफ खड़े हों, तो हमारे डॉक्टर लोहिया ने गैर कांग्रेसवाद की राजनीति चलाई। आज जो है कांग्रेस की स्थिति क्या हो गई है, चौवन पचपन जो है लोकसभा में विरोधी दल की बाजाबता मान्यता नहीं है, और आज सबसे बड़ी पार्टी, सबसे ताकतवर पार्टी जो है वो भारतीय जनता पार्टी है। और भारतीय जनता पार्टी जिन नीतियों को चला रही है, कांग्रेस ने कभी नहीं इस तरह से चलाया था। जिस समय कांग्रेस ने इमरजेंसी लगाया था, हम लोग जेल गए थे, तो उस समय संविधान का इस्तेमाल किया था, इमरजेंसी का प्रावधान था संविधान में। ये तो बगैर अघोषित जो है कितने लोग जो है पकड़ के, आज ही देख रहे हैं एक मोहसिन नाम का लड़का जो है यहाँ पटना का पकड़ा गया। अब उसके बारे में लोग कह रहा है कि तीन महीना चार महीना पहले जो है इंजीनियरिंग पढ़ने गया, उसकी बहन कह रही है कि भाई हमारे यहाँ भी कोई कोर्स करने के लिए वो चार हज़ार रुपया जो है मैसेज भेज करके मंगाया है, उसके बारे में आरोप लग रहा है कि फाइनेंस कर रहा है। ऐसे ही पकड़ पकड़ करके लोगों को बंद कर दिया जा रहा है। दस साल पाँच साल जेल में रहते हैं, होता है कि साहब ये निर्दोष साबित हुआ, ज़िंदगी बर्बाद हो रही है। यही राजनीति हो रही है। ये राजनीति देश के लिए खराब है, घातक है। इसके खिलाफ अगर नीतीश कुमार बगावत करके आते हैं तो हम उनको गले लगाएंगे।
नीतीश कुमार को गले लगाने को तैयार हैं RJD, क्योंकि अब एनडीए में वो बात नहीं रही, बिहार एनडीए में वो बात नहीं रही जो पहले वाली थी। आप Live Cities के साथ देखे बने रहें। अगले 48 घंटे में क्या कुछ बिहार में गतिविधियां बदलती हैं, सियासी भूचाल आता है, उससे हम आपको अवगत कराते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।